तारीख 29 सितंबर 2023, जगह पाकिस्तान के मुल्तान का इंटरनेशनल एयरपोर्ट। सऊदी अरब जाने वाली फ्लाइट उड़ान भरने को तैयार थी। पैसेंजर्स अपनी सीटों पर बैठकर सीट बेल्ट बांध चुके थे। इतने में अनाउंस हुआ कि यात्रीगण रिलैक्स हो जाएं, उड़ान में थोड़ी देर होगी। इस बीच फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी के कुछ अधिकारी प्लेन में घुसे। उन्होंने एक लिस्ट निकाली, फिर कुछ लोगों को साइड में लिया और उन्हें अपने साथ ले गए। उस रोज एफआईए ने कुल 16 लोगों को पकड़ा था। उनमें से 11 महिलाएं थीं, उनके साथ एक बच्चा भी था। लेकिन किस जुर्म में पकड़ा गया था? दरअसल ये लोग उमरा वीजा पर भीख मांगने सऊदी अरब जा रहे थे। उमरा मक्का की तीर्थ यात्रा का नाम है, यह हज से अलग है। उमरा पूरे साल भर किया जा सकता है, इसके लिए भी अलग वीजा की दरकार होती है। ये पहली बार नहीं है जब धार्मिक या पर्यटन वीजा पर विदेश गए पाकिस्तानी नागरिक भीख मांगते हुए पकड़े गए हों। 28 सितंबर को सरकार ने संसद की एक कमेटी के सामने रिपोर्ट पेश की। क्या-क्या बताया? नंबर एक, विदेश में गिरफ्तार किए गए 90% से अधिक भिखारी पाकिस्तान से थे। नंबर दो, इराक और सऊदी अरब ने आधिकारिक तौर पर नाराजगी जाहिर की है, कहा है कि उनकी वजह से जेलों में अराजकता फैल गई है। नंबर तीन, कई लोग पॉकेटमारी और चोरी छिनैती जैसे अपराध भी कर रहे हैं, उनकी वजह से मुल्क की फजीहत हो रही है। नंबर चार, सऊदी अरब, इराक और ईरान के बाद उन्होंने जापान जाना भी शुरू किया है। अब इसकी वजह भी आपको बताते हैं। पहली, आर्थिक संकट। वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान की लगभग 40% आबादी गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन कर रही है। महंगाई अपने चरम पर है, रोजगार की भारी कमी है। ऐसे में भीख मांगने वालों की तादाद तेजी से बढ़ रही है। कोरोना महामारी के बाद स्थिति और बदतर हुई है। दूसरा कारण है भ्रष्टाचार। पाकिस्तान ने उन्नीस सौ अट्ठावन में भीख मांगने को अपराध घोषित कर दिया था, मगर धरातल पर सरकार ने इसे रोकने के लिए कोई कदम नहीं उठाया, ना ही इसकी जड़ ढूंढने की कोशिश ही की। पुलिस कभी-कभार गिरफ्तारियां करती है, लेकिन घूस लेकर छोड़ भी देती है। यही वजह है कि 2022 में पाकिस्तान में भिखारियों की संख्या 50 लाख से ऊपर पहुंच चुकी थी। तीसरी वजह माफिया गिरोहों से जुड़ी हुई है। पाकिस्तान में भीख मांगना संगठित अपराध का रूप ले चुका है। कई ऐसे माफिया गिरोह हैं जिन्होंने इसको पेशा बना रखा है। बेघर बच्चे इनका आसानी से निशाना बन जाते हैं, उन्हें भीख मिलने में आसानी होती है। भीख का बड़ा हिस्सा ये गिरोह ले जाते हैं। उनतीस सितंबर को मुल्तान एयरपोर्ट पर पकड़े गए लोगों ने बताया कि उनके ट्रैवल और टिकट का इंतजाम ऐसे ही एक गिरोह ने कराया था। बदले में भीख का आधा हिस्सा उन्हें लौटाना था।